आज सिक्स अप्रैल Thursday expiry, अभी दस बज के तीन मिनट हो चुका है। तो इसी टाइम एक रेपो रेट का न्यूज़ आया था, उसी के चक्कर में bank nifty बहुत अप गया है। आप देख सकते हो मेरा जो दो लॉट पे बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है। मैं एक बार आपको चार्ट दिखा दूँ, ठीक है। दो बज के दस मिनट पे देखो अभी मार्केट फुल अप मूव जा रहा है, ठीक है। तो इसी जगह पे ना जो लोग प्रॉफिट में होता है वो लोग क्या करते हैं, जल्दी प्रॉफिट बुक कर लेता है। तो यहाँ पे देखो दो हज़ार से डायरेक्ट तीन हज़ार प्रॉफिट हो गया सिर्फ दो लॉट पे। तो जब न्यूज़ बेसिस कोई कुछ कारण मार्केट अप जाता है ना, वहाँ पे आपको जल्दी प्रॉफिट बुक करना नहीं होता है। बट लॉस साइड पे हो, अगर आप अगर पुट साइड पे हो तो वहाँ पे जल्दी आपको जो लॉस है वो कट करना होता है, क्योंकि पता नहीं वो मार्केट कितना ऊपर जाएगा, आपको लॉस कितना हो सकता है। तो लॉस में हो तो उसको जल्दी कट करना सीखो, प्रॉफिट में हो तो होल्ड करना सीखो। अभी देखो जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज़ होके सिर्फ पाँच छः मिनट पे साढ़े तीन हज़ार आ गया। तो अभी इसको मुझे कट करना है। कट करने के बाद ऐसा नहीं मेरा व्यू बियरिश है, मेरा व्यू अभी भी बुलिश ही है, बट मैं इसको यहाँ पे कट कर रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ा सा महंगा वाला सेल करना है मुझे, ठीक है। इससे थोड़ा सा महंगा वाला मुझे सेल करना है तो प्रॉफिट मुझे ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि इस ऑप्शन में छब्बीस सत्ताईस पॉइंट है तो उसका महंगा वाला देखेंगे, ओके। तो पुट एक्सपायरी में मैक्सिमम लॉस दिखा जाता है क्योंकि यहाँ पे डिसिप्लिन फॉलो नहीं होता है, ओवर ट्रेड करता है लोग। तो यहाँ पे देखो मैं नेक्स्ट ट्रेड भी लिया और दो तीन इन्वेस्टमेंट भी किया, प्रॉफिट का पैसा मैं इन्वेस्ट करता हूँ, आप भी किया करो, ठीक है। यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज़ होके four thousand five hundred six hundred चल रहा है। तो इस ऑप्शन को मैं चाहूँ तो पूरा दिन होल्ड भी कर सकता हूँ कभी, क्योंकि अभी दो बजने वाला है, लेकिन मैं होल्ड नहीं करूँगा। पाँच हज़ार के ऊपर आएगा तो मैं एग्जिट कर दूँगा, क्योंकि एक्सपायरी है, कुछ भी पॉसिबल है, वो दस रुपये से चालीस रुपये भी जा सकता है। तो मैं स्टॉप लॉस को टेल नहीं करूँगा, डायरेक्ट जब मुझे पाँच हज़ार के करीब प्रॉफिट दिखाई देगा मैं एग्जिट होके बंद कर दूँगा मेरा सिस्टम। आप प्रॉफिट करो या लॉस करो, आपको डिसिप्लिन मेंटेन करना होगा। और इस ट्रेड में आप देख सकते हो दो लॉट मैंने सेल किया सिर्फ और सिर्फ एट्टी थाउजेंड के करीब, मतलब यहाँ पे देख सकते हो सेवेंटी सेवन थाउजेंड यूज मार्जिन हुआ है। मतलब आप लोग एक लाख के अंदर दो लॉट सेल कर सकते हो, क्योंकि थर्सडे में लोग सस्ते में प्रीमियम बाई करके प्रॉफिट करने के चक्कर में पूरा कैपिटल गवा देता है। उसको नहीं पता है कितना एक दिन में रिस्क लेना है। जब प्रॉफिट करता है एक दो हज़ार प्रॉफिट करता है तो बहुत अच्छा लगता है, बट जब लॉस करता है वो पूरा होल्ड कर लेता है अपना पोजीशन। तो इसीलिए आप बाइंग साइड पे हो या सेलिंग साइड पे हो, कुछ भी साइड पे ट्रेड करो, आपको रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट फॉलो करके ट्रेड करना है। नहीं तो आप कुछ भी ट्रेड लो वहाँ पे आपको लॉस होगा पक्का। शायद एक दो दिन प्रॉफिट हो जाए, बट नेक्स्ट डे जब लॉस होगा वो पूरा का पूरा जो आपने प्रॉफिट किया वो लेके चला जाएगा, उल्टा आपका कैपिटल भी डेंट कर देगा, ठीक है। तो रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट और स्ट्रैटेजी को फॉलो करना है आपको।
यहाँ पे जो देखो मेरा जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज़ होके पाँच हज़ार के आसपास आ गया। तो यहाँ पे मैं निकाल दूंगा मेरे ट्रेड को दस के करीब। और एक बात याद रखना, जब आप ऑप्शन सेलिंग करोगे पहले जो सेल वाला है ना, जो नेगेटिव में दिख रहा है, उसको पहले निकलना होगा। बाई का भूल के भी मत निकालो, क्योंकि वहाँ पे आपको पेनल्टी लग सक-, लग सकता है। जो सेलिंग वाला है उसको पहले निकालो, उसके बाद जो बाइंग वाला है उसको निकालो। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना। Thank you.